ओरियो बिस्किट का मोदक बनाने के लिए सबसे पहले हमें ओरियो बिस्किट चाहिए। तो मैं दो पैकेट ओरियो बिस्किट ले ली। अभी मैं बिस्किट को खोल लेती हूँ और बिस्किट को अलग रखेंगे और क्रीम को हम अलग निकाल के दूसरे बाउल में रख लेंगे। तो इस तरीके से बिस्किट से हमें क्रीम को अलग कर लेना है। इस क्रीम से हम मोदक का स्टफिंग बनाएँगे, तो इसलिए बिस्किट को अलग रख लीजिए और क्रीम को अलग रख लीजिए। अगर आपको स्टफिंग वाला मोदक नहीं बनाना है तो क्रीम के साथ ही आप बिस्किट को पीस सकते हैं। तो इस तरीके से पहले मैं अलग कर लेती हूँ क्रीम को और बिस्किट को अलग करके फिर मैं पीसूँगी। तो ये देखिए, सारे बिस्किट से मैं क्रीम को अलग निकाल ली और बिस्किट अलग हो गया है। अब हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे। इसमें हम बिस्किट को तोड़ के डाल देते हैं ताकि जब हम पीसे तो ये सारा एक साथ पीस जाए, इसका कोई चंक्स ना रहे। तो इस तरीके से मैं तोड़ के सारे बिस्किट को डाल दी मिक्सी के जार में। अब ढक्कन लगा के इसको पीस लेंगे। तो ये देखिए, बिस्किट का चूरा बन के तैयार हो गया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और अब हम इसमें थोड़ा सा दूध डाल के इसको डो जैसा बनाएँगे। तो मैं दो चम्मच जितना ही दूध रखी हूँ, थोड़ा सा मैं इसमें दूध डाल दी और इस तरीके से पहले हम इसको मिक्स करेंगे। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा दूध डाल के इसको मिक्स करना है। एक बार में अगर ज़्यादा दूध पड़ गया तो ये मिश्रण गीला हो जाएगा और फिर मोदक बनाने में परेशानी होगी। हाथ में भी ये डो चिपकने लगेगा और मोदक का मोल्ड में भी चिपकेगा, इसलिए बहुत थोड़ा थोड़ा दूध डाल के इसको इस तरीके से मिला लीजिए। जब ये सारा एक साथ इकट्ठा हो जाए और डो जैसा हो जाए तब हम इसको एक से दो मिनट के लिए हाथ से मसल के और चिकना कर लेंगे। तो ये देखिए, अब ये इकट्ठा होना शुरू हो गया है। मैं एक से डेढ़ चम्मच ही दूध इसमें यूज़ की हूँ और ये डो जैसा बन गया है। इसमें बहुत ज़्यादा दूध नहीं लगता है, एक से डेढ़ चम्मच दूध में ही ये डो जैसा बन जाता है। तो ये देखिए, ये डो बन गया है। अभी मैं इसको साइड में रख देती हूँ। अब हम ये बिस्किट का क्रीम जो निकाल के रखे थे, इसमें एक चम्मच जितना डेसिकेटेड कोकोनट डाल देते हैं। अगर आपको इसका टेस्ट पसंद है तो डालिए, नहीं तो इसे स्किप कर दीजिए। सिर्फ आप क्रीम भर के और मोदक को बना सकते हैं। तो इस तरीके से मैं थोड़ा सा इसमें डेसिकेटेड कोकोनट डाल दी और आधा चम्मच जितना दूध डाल दी। इसको अभी हम बढ़िया से मिला लेते हैं। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं ताकि मावा वाला टेस्ट आ जाए मोदक में। तो अगर आपको पसंद है तो फीलिंग में थोड़ा सा मिल्क पाउडर डाल सकते हैं, उससे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। तो इस तरीके से मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल बना के तैयार कर लेते हैं ताकि फटाफट से हमारा मोदक बन के तैयार हो जाए। फिलिंग को इस तरीके से छोटे-छोटे बॉल बना के रेडी कर लेने से आपको बार-बार हाथ को साफ़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से आप रेडी कर लीजिए। फिर आप हाथ साफ़ करके और मोल्ड ले लीजिए, मोदक का मोल्ड, और इसमें हम ये बिस्किट वाला मिश्रण डालेंगे। बिस्किट वाला मिश्रण हम पहले डाल के इसको इस तरीके से उंगली से बढ़िया से दबा देंगे। अंगूठे की सहायता से इस तरीके से अच्छे से दबा दबा के आप इस मोल्ड में इसे सेट कर लीजिए और बीच में आप इस तरीके से थोड़ा सा जगह बना लीजिएगा ताकि इसमें हम ये जो स्टफिंग बना के रखे हैं इसको डाल सकें।
तो इस तरीके से बढ़िया से मैं इसमें जगह बना ली। अब मैं इसमें ये जो स्टफिंग का बॉल बना के रखी थी इसको डाल दी और अब हम फिर से थोड़ा सा बिस्किट का मिश्रण ले लेंगे और इसके ऊपर से ये जो फीलिंग दिख रहा है इसको हम ढक देंगे। तो बढ़िया से इसको आप हर तरफ से ढक दीजिए, कहीं से भी स्टफिंग ना दिखे इसलिए बढ़िया से ढक दीजिए और इसे इस तरीके से अच्छे से लॉक करके भी रखिएगा, तभी मोदक का शेप अच्छा आएगा और मोदक का डिज़ाइन बढ़िया आएगा। तो अब हम इसे खोल लेते हैं। तो इस तरीके से आप इसे खोलिएगा तो बढ़िया सा मोदक आपके हाथ में आ जाएगा। तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। तो इसी तरीके से बाकी का भी मोदक हम बना के तैयार कर लेंगे। तो मोदक का मोल्ड हम पहले बंद करेंगे, इसमें हम बिस्किट वाला मिश्रण डालेंगे और इसको डालने के बाद बढ़िया से हम अंगूठे से दबा दबा के हर तरफ से इसे सेट कर लेते हैं। तो हर तरफ जब बढ़िया से सेट हो जाएगा तभी ये जो मोदक के मोल्ड में कटिंग होता है ना, काटा हुआ डिज़ाइन, उससे अच्छा शेप आता है मोदक का। तो इसे सेट करना बहुत ज़रूरी है, तभी मोदक बढ़िया निकल के आता है। तो अब हम इसमें स्टफिंग डाल लेंगे और इसके ऊपर फिर से हम थोड़ा सा बिस्किट वाला मिश्रण लेंगे और इसको ढक देंगे। तो स्टफिंग को हर तरफ से अच्छे से ढक दीजिए और बढ़िया से आप अंगूठे से दबा दबा के इसे सेट करिएगा। तो इस तरीके से अच्छे से मैं ढक दी और दबा भी दी ताकि ये निकले नहीं। और ये देखिए अब मैं फिर से इसे खोलती हूँ, कितना बढ़िया मोदक बन जाता है ना, बनाना कितना आसान है। तो इसी तरीके से बाकी का भी मोदक हम बना के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए हमारा मोदक बन के तैयार है। बहुत जल्दी और बहुत बढ़िया मोदक बनता है, बच्चे तो देखते ही इसे खुश हो जाते हैं। तो इस तरीके से ओरियो बिस्किट का आप मोदक बना के तैयार कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। ये देखिए मैं काट के दिखा रही हूँ, जितना अच्छा ये ऊपर से देखने में लग रहा है ना, उतना ही बढ़िया ये अंदर से भी लगता है।